लक्ष्मण जी से राम जी ने कहा जाओ मां से आज्ञा लेकर आओ। मां के पास गए, माता सुमित्रा के पास। मां ने कहा, श्री लक्ष्मण जी मां से आज्ञा लेकर, मां सुमित्रा ने आज्ञा दे दी, जाओ राम की सेवा करते करते मर जाना। अरे और तो छोड़ो, मैं आपको आगे की बात बताऊं। जब लक्ष्मण जी को शक्ति लगी तो हनुमान जी पर्वत लेकर गए, तो भरत जी ने बाण मारा। अयोध्या जी में पर्वत लेकर हनुमान जी गिरे, पर्वत पवन देवता ने ऊपर थाम रखा, हनुमान जी गिर गए राम राम कह के। सारे अयोध्या के लोग आए आधी रात को, कौशल्या माँ भी आई, कैकेयी माँ भी आई, सुमित्रा माँ भी आई। और जब सुमित्रा माँ को पता चला कि लक्ष्मण को शक्ति लग गई है, ये दवाई उनके लिए है, तो श्री सुमित्रा माँ ने हनुमान जी से पूछा, ए हनुमान यहां आओ, बताओ लक्ष्मण को शक्ति जो लगी है, बाण जो लगा है, वो छाती में लगी है कि पीठ में लगी है? यदि छाती में लगी है तो ठीक है, और पीठ में लगी है, खबरदार तुम संजीवनी बूटी लेकर मत जाओ, मरने दो उसे। और कह देना राम को कि एक मर गया तो क्या हुआ, अभी दूसरा शेर जिंदा है आपकी सेवा के लिए, मैं शत्रुघ्न को भेजती हूं सेवा के लिए। दोनों बेटे समर्पित कर दिए मां ने, एक भगवान की सेवा में लगा दिया और एक भक्त की सेवा में लगा दिया। धन्य है माता सुमित्रा, धन्य है माता सुमित्रा, जिनका एक बेटा भगवान की सेवा में और एक बेटा भगवान के भक्त की सेवा में। मेरे लक्ष्मण को संजीवनी देने की जरूरत नहीं है हनुमान, बताओ बाण कहां लगा? हनुमान जी बोले, मां तुम्हारा बेटा बहादुर है मां, उनकी छाती पे बाण लगा, पीठ पर नहीं, वो भागे नहीं। माता को डर लग रहा था कि कहीं वो युद्ध से भाग तो नहीं गया ना, छाती पे बाण लगा है मां, छाती पर लगा है। तो सुमित्रा मैया बोली, एक काम करो, तुम संजीवनी भी ले जाओ और मेरे शत्रुघ्न को भी ले जाओ, यदि वो नहीं बचा तो राम से कह देना कि रोएंगे नहीं, परेशान नहीं होंगे, वो अकेले नहीं है, अभी शत्रुघ्न जिंदा है। माँ का बेटा मर रहा है, माँ को मरते बेटे की चिंता नहीं है कि मेरा लक्ष्मण मर रहा, मेरा लक्ष्मण मर रहा ना। धन्य है माँ, उन्हें चिंता अपने मरते हुए बेटे की नहीं थी, उन्हें चिंता अपने राम की थी। ऐसा भक्त और ऐसे प्रेमी। अयोध्या में सुमित्रा माँ भी बड़ी भक्त थी भगवान की, कोई सामान्य नहीं है मेरी माँ। कौशल्या माँ, सुमित्रा माँ, कैकेयी माँ कोई सामान्य माएं नहीं है।
हनुमान जी प्रणाम करते हैं, धन्य है ये अयोध्या जहां अपने बारे में। अच्छा कौशल्या जी आई, ए हनुमान यहां आओ, ये बताओ लक्ष्मण जी की तबीयत कैसी है? मां सूर्योदय के पहले नहीं पहुंचा तो प्राण। सुनो, राम से कह देना कि अब वापस अयोध्या चौदह साल बाद आने की जरूरत नहीं है। क्यों मां? जैसे लक्ष्मण को सही सलामत लेके गए थे राम, यदि वैसे लेकर आए तो आए, वरना मैं अयोध्या में राम को घुसने नहीं दूंगी। मेरे लक्ष्मण के बिना कैसे आ सकते हैं वो। धन्य है मां, लक्ष्मण की मां राम की चिंता करती हैं और राम की मां लक्ष्मण की चिंता करती हैं। जिस घर में छोटा भाई बड़े भाई की चिंता करे और बड़ा भाई छोटे भाई की, वो घर नहीं स्वर्ग है मेरी मां, वो अयोध्या है। जहां देवरानी जिठानी की चिंता करे और जिठानी देवरानी की। अपने अपनों का पेट तो पशु पक्षी भी भर लेते हैं, अपनों की चिंता तो कुत्ता बिल्ली भी कर लेते हैं। सभी में बांट कर खाए उसे इंसान कहते हैं, पराया दर्द अपनाए उसे इंसान कहते हैं। कितना कुछ सिखाती है तुम्हें राम कथा, तुमने कितना सीखा ये तो बताओ, कितना कुछ सिखा रही है। धन्य है मेरे राम, धन्य है राम की मर्यादा, धन्य है कौशल्या माँ, धन्य है सुमित्रा माँ। कैकेयी माँ हर समय चुप है क्योंकि अब कहने के लिए कोई शब्द नहीं है, मजबूर है, आग लगा चुकी है माँ। घर को फोड़ना मत, घर को तोड़ने वाला बड़ा नहीं होता मेरी माँ। कैकेयी माँ ने घर को फोड़ा है, तोड़ा है। बताइए, त्रेता की कैकेयी माँ, आज कलयुग चल रहा है, कैकेयी माँ ने घर फोड़ा, राम को वनवास भेजा। आज तक किसी बाप ने अपनी बेटी का नाम कैकेयी नहीं रखा तब से। जिसने राम का विरोध किया हो उनका नाम लेना भी लोग ठीक नहीं समझते। इसलिए जोड़ने की बात किया करो, तोड़ने की बात ना किया करो। बताओ, तोड़ने वाला बड़ा है या जोड़ने वाला? जोर से। तोड़ने का काम तलवार करती है और जोड़ने का काम सुई करती है। तलवार भले किसी के घर में ना हो पर सुई सबके घर में होती है। तलवार, एक दर्जी कपड़ा काट रहा था, कैंची को, कपड़े को कैंची से काट कर उसे पांव के नीचे दबाए और सुई से बटन लगाकर उसे टोपी पर लगाए। किसी ने पूछा कि तुम सुई को ऊपर रखते हो और कैंची को नीचे रखते हो क्यों? दर्जी ने कहा, जो तोड़ती है उसे नीचे रखा जाता है पांव के, और जो जोड़ती है उसे पगड़ी पर सजाया जाता है, ऊपर रखा जाता है। समाज में वो लोग श्रेष्ठ होते हैं जो जोड़ते हैं।
घर को जोड़िए, भाई को भाई से जोड़िए, पति को पत्नी से जोड़िए, जिठानी को देवरानी से जोड़िए, बहू को सास से जोड़िए। जोड़ते चलिए, तोड़िए मत। जो तोड़ता है फिर भगवान उन्हें अच्छे से तोड़ते हैं। ईश्वर के घर देर है। God mills grind slow but sure. ईश्वर की चक्की धीरे धीरे चलती है, आटा पीसती है, धीरे ही सही चलती जरूर है। ईश्वर न्याय करते हैं।